नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, रिव्यू करने वाले हैं एक Portfolio का, जो कि हमारे दोस्त सुलभ तिवारी जी का है। और इनकी अगर बात करें, सिर्फ और सिर्फ सेवनटीन ईयर ओल्ड ये हैं, इनकी एज जो है सत्रह साल है। और इन्होंने जो है दो Portfolio बनाया है, जिसमें एक में तो जो है पेनी स्टॉक बहुत सारे खूब सारे भर रखे हैं, दूसरा जो शेयर का Portfolio है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। तो बात कर लेते हैं आज जो स्ट्रॉन्ग Portfolio है उसके बारे में, देखते हैं कि क्या है इनके Portfolio में। इसी के साथ मैं बता दूं, इन्होंने जो इन्वेस्ट करना स्टार्ट किया है अप्रैल 2021 से स्टार्ट किया है। इसी के साथ इन्वेस्ट जो है हर महीना ये पाँच से दस हज़ार रुपये करना चाहते हैं। इसी के साथ मैं बता दूं कि इनको जो है बहुत सारा ही लॉस हो रहा है। तो इनको जो है एक तो मैं बता दूं कि पेनी स्टॉक बहुत सारे उठा रखे हैं आपने, तो इसी वजह से जो है लॉस देखने को मिल रहा है। बाकी ऑल ओवर मार्केट देखिएगा, सारी की सारी कंप्लीट मार्केट में ही गिरावट चल रही है, तो ऐसी टेंशन वाली बात नहीं है। लेकिन आप जो है इम्प्रूवमेंट कीजिए, पेनी स्टॉक की जगह पे स्ट्रॉन्ग फंडामेंटल जो स्ट्रॉन्ग शेयर है उनकी तरफ ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो मैं लेकर के चलता हूँ इनके जो है Portfolio की तरफ सुलभ तिवारी जी के। और इन्होंने जो इन्वेस्ट किया ना पैसा, वो किया है एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये, जो कि फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग शेयर में इन्वेस्ट किया है। इसी के साथ जो करंट वैल्यू इनकी हो चुकी है वो एक लाख पंद्रह हज़ार रुपये हो चुकी है। और इनको लॉस देखने को मिल रहा है लगभग ग्यारह सौ रुपये के आसपास, एक परसेंट के आसपास का जो है लॉस देखने को मिल रहा है। पहली कंपनी की बात करें तो पहली जो कंपनी है वो एस्टर लिमिटेड है। पाइप सेक्टर की फंडामेंटल काफ़ी स्ट्रॉन्ग ये कंपनी है, चालीस परसेंट की सी ए जी आर के साथ जो है ग्रोथ दे रही है कंपनी। इस कंपनी में कोई, कोई भी खामी नहीं है, इसको जो है आप लॉन्ग टर्म में होल्ड कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली इस कंपनी के अंदर। इसी के साथ सेकंड कंपनी की बात करें अवेन्यू सुपरमार्ट डी मार्ट की, तो चार हज़ार रुपये के आसपास जो है इन्होंने शेयर उठाए हैं और पाँच सौ सत्तर रुपये के आसपास का जो है लॉस देखने को मिल रहा है। फंडामेंटल रिटेल सेक्टर में काफ़ी स्ट्रॉन्ग ये कंपनी है और इनके जो है जगह जगह पे स्टोर ओपन हो रहे हैं। इसी के साथ जो है इसके प्रॉफिट भी लगातार बढ़ते हुए नजर आएंगे। गजब एक गजब का ये स्टॉक है और लॉन्ग टर्म में गजब की कंपाउंडिंग के साथ जो है पैसे को जो है, अ, डबल ट्रिपल करेगा। यदि नेक्स्ट कंपनी की बात करें तो एक्सिस बैंक, इस कंपनी की बात करें तो इसने जो ऑल टाइम में गजब के रिटर्न बना करके दिए हैं, ठीक है। इसी के साथ बात करें इसकी कंपाउंडिंग की तो बीस परसेंट के आसपास की जो है कंपाउंडिंग ये शेयर आपको दे सकता है। यदि इससे ज़्यादा की कंपाउंडिंग चाहिए तो दूसरी कंपनियों, कंपनियों में जो है आपको इन्वेस्ट करना पड़ेगा। इससे बढ़िया जो है आईसीआईसीआई बैंक है, उसमें भी जो आप इन्वेस्ट कर सकते हैं इसकी जगह पे। और यदि नेक्स्ट की बात करें तो एक्सिस गोल्ड ईटीएफ है, इन्होंने जो है एक शेयर बाय किया है। यदि आपको जो है गोल्ड में इन्वेस्टमेंट करना है तो एक की जगह पे अच्छे खासे जो है इन्वेस्टमेंट कीजिए। इसमें यहाँ से जो आपको रिटर्न करीब दस पंद्रह परसेंट के आसपास मिलेगा, इससे ज़्यादा का जो है रिटर्न आपको नहीं मिल पाएगा। इसी के साथ बात करें दीपक नाइट्राइट की तो केमिकल बिजनेस में जो है गजब की कंपनी है। नाइट्राइट का सेवेंटी फाइव परसेंट के आसपास का जो बिजनेस है ना, इकलौती इस कंपनी के पास है इंडिया में, ठीक है। इसी के साथ यदि बात करें इनके पास जो आठ शेयर है उन्नीस सौ चौहत्तर रुपये के, अ, शेयर प्राइस में, और ये जो शेयर है करीब करीब, अ, उनतीस सौ रुपये के आसपास चला गया था, एक हज़ार रुपये के आसपास डिस्काउंट में इन्होंने जो है ये शेयर लिया।
नेक्स्ट कंपनी की बात करें तो डिक्सन टेक्नोलॉजी इस कंपनी का नाम है। ये जो कंपनी है, इनके पास जो है एक शेयर है तो एक शेयर से काम नहीं चलने वाला है। जितना इन्वेस्ट अच्छे स्ट्रॉन्ग शेयर में जो है ज़्यादा से ज़्यादा जो है इन्वेस्ट करने के बारे में सोचिएगा। डिक्सन टेक्नोलॉजी की बात करें तो चार हज़ार रुपये के आसपास इन्होंने जो है शेयर को उठाया। इसी के साथ मैं दूसरी बता दूँ, ये जो कंपनी मैन्युफैक्चरिंग करती है वो एलईडी, एलसीडी, ठीक है, मोबाइल टीवी और कैमरा जो सीसीटीवी होता है वो ये कंपनी जो है मैन्युफैक्चरिंग करती है। और जो इंडिया में मेड इन इंडियन प्रोडक्ट जो है इकलौती ये कंपनी बना रही है जो कि इलेक्ट्रॉनिक सेक्टर में है। आने वाले टाइम में जो गजब के प्रॉफिट इस कंपनी में देखने को मिल सकते हैं। नेक्स्ट कंपनी की बात करें तो IT sector की हैप्पीएस्ट माइंड, ये कंपनी मुझे खास पसंद है और लॉन्ग टर्म में गजब के रिटर्न ये भी आपको बना करके देगी। हाल फिलहाल के सालों में जो इसकी लिस्टिंग हुई थी नौ सौ अठासी रुपये के शेयर प्राइस पे जो है ये देखने को मिल रहा है इनका एवरेज रेट, और आठ सौ तिरानवे पे जो है ये स्टॉक आ चुका है। एक हज़ार रुपये की गिरावट इस शेयर में देखने को मिल रही है। नेक्स्ट कंपनी की बात करें तो energy exchange, Indian energy exchange I E X दो सौ छः रुपये के आसपास पे जो है इन्होंने एवरेज किया है, तीस स्टॉक लिए हैं, लगभग जो है छः हज़ार रुपये की इन्वेस्टमेंट है। एक सौ बयासी पे जो है ये शेयर फिलहाल देखने को मिल रहा है, लॉस मिल, देखने को मिल रहा है सात सौ रुपये के आसपास का। इन्फोसिस की बात करें, ये कंपनी जो है फंडामेंटल काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, इसमें जो आप होल्ड कीजिए, लॉन्ग टर्म में गजब के रिटर्न आपको ये कंपनी भी बना करके देगी और जो है एवरेज करते रहिएगा, जितने डाउन मिले जो है आप एवरेज कीजिएगा। इन्फोसिस की बात करें तो बाईस परसेंट, इक्कीस बाईस परसेंट के आसपास के जो है कंपाउंडिंग के साथ जो है आप रिटर्न ले सकते हैं इन्फोसिस से, ठीक है। फंडामेंटल काफ़ी स्ट्रॉन्ग शेयर है, इससे ज़्यादा का यदि आपको कंपाउंडिंग चाहिए तो टीसीएस के साथ आप जा सकते हैं, काफ़ी फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग कंपनी है वो भी। यदि नेक्स्ट कंपनी की बात करें तो क्रिप्टो सिस्कोन, इस कंपनी की मैं बता दूं पैनी स्टॉक है, इंफ्रास्ट्रक्चर का बिजनेस है। और सिर्फ और सिर्फ देखिए एक बात देखिएगा कि 11 करोड़ की कंपनी है, सिर्फ छोटी सी कंपनी है, माइक्रो कैप। और इसी के साथ यदि मैं बता दूं, यदि आप पैनी स्टॉक के साथ जाना चाहते हैं ना तो आप वी आई के साथ जाइए, वोडाफोन आइडिया जो शेयर है उसके साथ जाइए, जो कि बहुत ही ज़्यादा डीप में मिल रहा है, ठीक है। नौ रुपये के आसपास जो है ये शेयर मिल रहा है, उससे जो है जल्दी खास रिटर्न आप बना पाएंगे। क्रिप्टो सिस्कोन की बता दूं मैं, यहाँ से एग्जिट कर लीजिए, कोई मतलब अच्छा स्ट्रॉन्ग शेयर नहीं है, लगातार जो इसके प्रॉफिट जो है फ्लक्चुएट मैनर में देखने को मिलेंगे, कभी कम कभी ज़्यादा कभी नेगेटिव, ठीक है। तो यहाँ से निकलिए, एक भी जो है पॉजिटिव पॉइंट नहीं है इस कंपनी के अंदर। नेक्स्ट कंपनी की बात कर लेते हैं एल एन टी इन्फोटेक। इसकी बात करें तो चौवालीस सौ रुपये के आसपास का जो है इन्होंने एवरेज किया है, दो शेयर लिए हैं और तिरालीस सौ इकतीस रुपये पे ये शेयर जो है देखने को मिल रहा है इनके Portfolio में। दो सौ रुपये का लॉस देखने को मिल रहा है। ये जो कंपनी है मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है क्योंकि ये कंपाउंडिंग कर रही है पैसे को, साथ ही साथ जो IT sector में गजब की कंपनी है जो मिड मिड कैप है। और माइंड ट्री के साथ जो है इसका जो है वो हो चुका है, मर्ज हो चुका है ये स्टॉक। तो लॉन्ग टर्म में मुझे लगता है उसका और इसका बिजनेस कोऑपरेट करने के बाद गजब के रिटर्न आपको बना करके देगा। लेटेंट व्यू की बात करें, स्मॉल कैप कंपनी है, हाल के जो है दिनों में इसकी लिस्टिंग हुई थी कुछ पिछले कुछ महीनों पहले। तो ये जो स्टॉक है ना लॉन्ग टर्म में गजब के रिटर्न आपको बना करके दे सकता है। आईटी सेक्टर का गजब का स्टॉक है और ये सिक्योरिटी प्रोवाइड करवाता है दूसरी बड़ी कंपनियों को, ठीक है। इसी के साथ इनको portfolio में जो ग्यारह सौ रुपये के आसपास का लॉस देखने को मिला है। अठारह स्टॉक है, होल्ड कीजिए, फंडामेंटल लॉन्ग टर्म में गजब के रिटर्न आप इससे बना सकते हैं। प्रिंस पाइप की बात करें तो एस्ट्रल लिमिटेड में आपने इन्वेस्ट कर दिया है, अच्छी बात है। और दूसरी बता दूं, प्रिंस पाइप में इन्वेस्ट करें तो वो भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अपनी जो कंपनी है वो 25 से 30 कंपनियां रखिएगा टोटल, ठीक है। प्रिंस पाइप फंडामेंटल काफ़ी स्ट्रॉन्ग है और लॉन्ग टर्म में गजब के Multibagger रिटर्न आप इस शेयर से ले सकते हैं। रोजारी बायोटेक में जो है एक भी नेगेटिव पॉइंट देखने को नहीं मिलेगा, पॉजिटिव पॉइंट बहुत सारे देखने को मिलेंगे। तो रोजारी बायोटेक में भी जो आप होल्ड कीजिए, कितना भी लॉस हो जाए कोई दिक्कत नहीं, आप एवरेज करने की कोशिश कीजिएगा, लॉन्ग टर्म में गजब के रिटर्न ये शेयर भी आपको बना करके देगा, ठीक है। नेक्स्ट कंपनी की बात करें तो एस बी आई कार्ड्स, इस कंपनी की बात करें तो एस बी आई कार्ड में मुझे नहीं लगता लॉन्ग टर्म में फ्यूचर है, क्योंकि S D S D F C जो है इसके कंपटीशन में आ चुका है, ठीक है। इसी के साथ बता दूं मैं, लॉन्ग टर्म में आप जाना चाहते हैं तो दूसरी बहुत सारी कंपनियां हैं, एस बी आई कार्ड के साथ जाना चाहते हैं तो जा सकते हैं, लेकिन फंडामेंटल काफ़ी स्ट्रॉन्ग ये भी कंपनी है, लेकिन मुझे नहीं लगता जो है इससे लॉन्ग टर्म में अच्छे रिटर्न बन पाएंगे। मुझे कोई फ्यूचर में जो है अच्छे इसके बिजनेस नहीं देखने को मिल रहे, ठीक है। इसी के साथ दूसरी कंपनी बता दूं मैं, टी सी एस लिमिटेड, इन्फोसिस में आपने पहले ही इन्वेस्ट किया है तो आप एक इन दोनों में से एक कंपनी ले लीजिए, दूसरी जो कंपनी है मिड कैप ले सकते हैं, ठीक है। गजब के रिटर्न मिलेंगे टीसीएस से भी। इन्फोसिस का पैसा आप इसमें जो है ट्रांसफ़र कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, फंडामेंटल काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। यदि आप चाहते हैं इन्फोसिस में इन्वेस्टमेंट करना तो टीसीएस का पैसा उसमें लगा दीजिए। बाकी दोनों ही स्ट्रॉन्ग शेयर है, फंडामेंटल लॉन्ग टर्म में गजब के रिटर्न आप इनसे ले सकते हैं। टाटा कंज्यूमर की बात करें तो मिड कैप कैटेगरी में F M C G F M C G sector में गजब का ये जो स्टॉक है, लॉन्ग टर्म में ये भी गजब के रिटर्न आपको बना करके देगा। तीन स्टॉक है इनके पास जो है छः सौ चौरानवे रुपये के आसपास के, तो गजब का ये भी स्टॉक जो है आपको रिटर्न बना करके देगा। गजब के जो है आपके पास स्टॉक है इस portfolio में, एक जो है ये वाला थोड़ा सा प्रॉब्लम कर रहा है जो क्रिप्टो सिस्कॉन की बता रहे हैं, क्योंकि ये Penny स्टॉक है और इसमें कोई भी पॉजिटिव पॉइंट देखने को नहीं मिल रहा है। तो इस portfolio को आप होल्ड कीजिए, लॉन्ग टर्म में Multibagger रिटर्न आप इससे बना सकते हैं। पाँच से दस हज़ार रुपये इन्वेस्ट करते रहिए रहिएगा, कोई दिक्कत नहीं आने वाली और Multibagger रिटर्न आप इससे बना सकते हैं। तो कैसा लगा वीडियो बताइएगा ज़रूर, वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.